गुड मॉर्निंग। तो फ्रेंड्स, हो गया है मॉर्निंग का आगाज़ और मैं ले रही हूँ अपनी weight loss drink, morning drink और ये है सौंफ का पानी। इसे रात में हम सोक कर देते हैं और मॉर्निंग में इसे थोड़ा सा गर्म करके पीती हूँ। अभी मैं यही ले रही हूँ और साथ ही साथ इसके मैंने अपना नाश्ता बना लिया था। आधे घंटे बाद नाश्ता कर लेना होता है तो मैंने बनाया था अपना फेवरेट ऑमलेट। इसमें खूब सारी वेजीज डाली हैं, साथ में दो ब्राउन ब्रेड की स्लाइस है, आप एक भी ले सकते हो। और ये मेरा फेवरेट ब्रेकफास्ट है, मुझे अच्छा लगता है। तो अभी आ जाते हैं किचन में और अपना जो लंच है वो प्रिपेयर कर रहे हैं। तो आप समझ गए होंगे मैं बना रही हूँ आज बैंगन का भरता और यहाँ कुकर में बनाने वाली हूँ पनीर, क्योंकि होता है ना फैमिली में कभी कोई एक चीज़ खाता है और तो दूसरी चीज़ नहीं खाता। तो हमारे यहाँ भी कुछ लोग हैं जो बैंगन का भरता नहीं खाते या उनको सूट नहीं करता, तो मैं इसलिए अभी मैं आपको सारी चीज़ें दिखा रही हूँ। और किचन थोड़ा सा मैसी हो रहा है। तो आज जैसे आपने थंबनेल देख लिया होगा कि मैं आपको बताने वाली हूँ कि 32 times chewing formula में मैं क्या डाइट लेती हूँ। तो मॉर्निंग का आपने देख लिया, मैंने ब्राउन ब्रेड और ऑमलेट लिया है। वैसे डेली मैं चेंज करती रहती हूँ। और अभी मैं लंच बना रही हूँ। लंच नॉर्मली बनाती हूँ, बस जो हमारा ऑयल का कंजम्पशन है वो कम कर दिया है। आप देख सकते हो मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है और मैं ये बना रही हूँ छः से सात लोगों के लिए, तो इतना ऑयल सफिशेंट है। साथ में इधर मैं जो हमारा बैगन है ना उसको भून रही हूँ ऐसे करके। यहाँ पर मेरे पास नेट थी जो हम गैस पे रख देते थे, बट वो मिल नहीं रही थी, तो मैंने डायरेक्ट इसको गैस पे रख दिया है। इसके ऊपर ऑयल लगा लिया था जिससे कि बाद में आराम से इसका जो ऊपर की लेयर है वो आराम से निकल जाए। ऑयल गर्म हो गया तो मैंने मेथी डाल दी और पनीर बिल्कुल सिंपल सा जैसे सब लोग बनाते हैं वैसे ही बना रही हूँ। यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट था, साथ में प्याज का पेस्ट और टमाटर पेस्ट था। ये सारी चीज़ें एक साथ मैंने ग्राइंड की थी तो सारी एक साथ ही डाल दी, क्योंकि मैं जब काम करती हूँ ना तो बहुत स्पीड में करती हूँ, खाना भी स्पीड में ही बनता है मेरा। आ, मुश्किल से हाफ एन आवर लगते हैं सारे काम में, बट जल्दी करती हूँ तो थोड़ा सा ऐसा होता है ना कि खाना टेस्टी बहुत बनता है, बट बहुत फास्ट फास्ट बनाती हूँ क्योंकि और भी बहुत काम होते हैं घर के, बाहर के और अपने बेटे को लेके, तो मैं बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दे सकती इन सारे कामों के लिए। तो यहाँ पर <laughs> सिंक में देखिए बर्तन भी पड़े हैं अभी, वो भी करने हैं। पनीर भी कट करके रख लिया है। ये मैं हल्दी डाल रही हूँ मसाले में। अभी एक्चुअली ना चिली मैं रेड चिली नहीं यूज़ कर रही हूँ थोड़े दिन, तो रेड चिली नहीं डालूँगी। मैंने मसाले में ग्रीन चिली ऐड कर ली थी। तो इस तरह से इसको मसाला भून रही हूँ कम ऑयल में। ये मेरे पास शान का कोरमा मसाला रखा था तो मैंने सोचा पनीर में डाल के देखती हूँ थोड़ा सा टेस्ट इन्हेंस करने के लिए, और टेस्ट चेंज हो जाता है। तो और कुछ भी नहीं कर रही थी, बिल्कुल सिंपल सा बना रही थी, तो मैंने ये मसाला ऐड कर दिया है। वैसे बहुत कम मसाले में मैं खाना बनाती हूँ। मेरा जो रोज़ का खाना होता है, बहुत ही बेसिक से मसालों में बनता है और हेल्दी होता है। तो यहाँ पर मैंने क्या डाला है, यहाँ पर मैंने जो कट किए हुए पटैटोज़ थे वो डाल दिए, मतलब आलू, और इधर मेरा बैगन भी अच्छे से भुन गया है। ठीक है, तो आप देख सकते हो। तो आपको लगेगा कि हम डाइट में आलू खा सकते हैं, तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहती हूँ कि जब बत्तीस बार का फार्मूला हम करते हैं उसमें हम कुछ भी खा सकते हैं, मतलब होमली फूड, ठीक है, जो भी वेजीज़ हैं सारी वेजीज़ खा सकते हैं। आलू भी क्वांटिटी कम करनी है, मतलब पोर्शन कंट्रोल करना है, बट ऐसा नहीं है कि हमें कोई चीज़ डिस्कार्ड करनी है, क्योंकि आप जानते हो कि जब आप मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हो या फिर आप उतनी ज़्यादा फैंसी डाइट नहीं कर सकते, आपको रेगुलर वही खाना खाना है, आपको ही बनाना है, कोई शेफ़ नहीं लगे हैं, तो फिर आप वो सारी डाइट करना बेकार है। क्योंकि जब आप वो डाइट करोगे तो ऑब्वियस सी बात है वेट बहुत तेज़ी से कम होगा, बट फिर आप अगर अपना रेगुलर फूड पे आओगे ना तो आपका वेट फिर से बढ़ जाएगा। तो बत्तीस बार के फार्मूले से मैंने भी अपना टेन से ट्वेल्व के जी वेट लूज़ किया है। अभी मुझे करना है, बीच में इतनी ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन हो जाते हैं कि मैं बस, मेरा अच्छी बात ये मेरा वेट बढ़ा नहीं है, जितना था उतना ही है। और ये इसीलिए हुआ है क्योंकि मैंने कोई भी फैंसी डाइट नहीं की थी, रेगुलर जो फूड है वही खाती थी और बत्तीस बार का जो लाइफस्टाइल है उसको बना के रखा। तो उससे क्या हुआ है कि मेरा वेट जो है वो बढ़ा नहीं है, जितना है उतना ही है। बट अभी मैं फिर से थोड़ा सा रेगुलर होंगी और कहते हैं ना बहुत सारी टेंशन होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं फैमिली में जिससे आपका वेट बढ़ने लगता है। बट टच वुड मेरा बढ़ा नहीं है, बट अभी स्टक कर गया है, तो उसके लिए भी मैं वीडियो बनाऊंगी और आपको दिखाऊंगी कि मैंने क्या किया है जिससे मेरा वेट स्टक नहीं किया और घटने लगा है। तो यहाँ पर मेरी सब्जी बन चुकी है पनीर की और इसमें मैंने हरा धनिया से इसको गार्निश कर दिया है। तो देखा बहुत जल्दी से बन गई है और बहुत सिंपल, बहुत लेस ऑयल में। और सॉल्ट आपने देखा होगा, मैंने शायद स्किप हो गया, सॉल्ट मैं पिंक सॉल्ट यूज़ करती हूँ, पिंक हिमालयन सॉल्ट, और वो भी बहुत थोड़ा सा। यहाँ पर आप क्वांटिटी देख सकते हो, ऑयल की मैंने कम ही रखी है। और अगर आप चाहो तो ऑयल स्किप कर सकते हो, सारी चीज़ों को मैश करके आप ऐसे भी खा सकते हो, वो भी बहुत अच्छा लगता है। बट आज मैं ऑयल में फ्राई करके बना रही हूँ, अदरवाइज़ मैं क्या करती हूँ टमाटर भी भून लेती हूँ, सारी चीज़ों को भून के फिर एक साथ मिक्स कर देते हैं और वो भी अच्छा लगता है। अगर आप डाइट के लिए पूरा कॉन्शियस हो, ऑयल बिल्कुल नहीं लेना चाहते तो आप ऐसा कर सकते हो। मैंने देखिए सरसों का ऑयल लिया था क्योंकि एक्चुअली मैं आ, शाम में लास्ट इवनिंग मैंने पकोड़े बनाए थे तो उसका तेल अलग रख लिया था, उसको हम ऐड नहीं करते दोबारा, तो उस ऑयल का ही मैं आज खाने में यूज़ कर रही हूँ क्योंकि फिर उसको डिस्कार्ड ज़्यादा दिन नहीं रख सकते, उसको डिस्कार्ड करना पड़ेगा। एक ही बार फ्राई हुआ है तो इसलिए मैं वो आज यूज़ कर ले रही हूँ। तो यहाँ पर देख सकती हो मैं अपना खाना बना रही हूँ और आपसे भी बात कर रही हूँ अभी।
और बस मॉर्निंग का रूटीन यही होता है और मेरा पहले से फेस पे काफ़ी असर पड़ा है। पहले मैं बहुत ज़्यादा चबी थी, बहुत फेस बड़ा सा दिखता था, बट अभी माशाल्लाह से वेट अच्छे से जा रहा है और आप जब बत्तीस बार का फार्मूला करोगे तो आपको खुद लगेगा, आपको चेंजेस धीरे धीरे ड्राई मतलब दिखाई देंगे और आपका जो इंच लॉस है वो भी अच्छा होता है, आपका weightloss होगा और आप अंदर से बहुत ही ज़्यादा लाइट फील करने लगते हो। ठीक है, फर्स्ट आपका जो साइन होता है वो यही होता है कि आप लाइट फील करते हो। तो यहाँ पर मेरा दूसरी सेकंड सब्ज़ी भी बन के तैयार हो गई है और मैं अपने लिए खाना सर्व कर रही हूँ। तो आपको पोर्शन दिखा देती हूँ मैं। मैंने सब्जियों को तो ठीक ठाक लिया है, बट रोटी एक ही ली है। आज सैलड नहीं कट किया है, वैसे मैं सैलड लेती हूँ हमेशा बहुत सारा, दही भी लेती हूँ, बट इसमें रोटी जो है वो मेरी एक ही होती है। और ये रोटी मेरी, जैसे मैंने बताया कि मल्टीग्रेन आटे की है और जब मैं प्योरली डाइट पे होती हूँ तो मैं ओट्स की रोटी भी खाती हूँ और मैं अब एक आध दिन में स्टार्ट करने वाली हूँ, मैं ओट्स की रोटी ही खाऊंगी। अगर आप चाहो तो मैं आपको डेली जो मैं खाती हूँ उसका वीडियो बना सकती हूँ, बट आपको कमेंट करना पड़ेगा कमेंट बॉक्स में, क्योंकि फिर व्यूज़ नहीं आते तो बिल्कुल मन इच्छा ख़त्म हो जाती है कुछ भी करने की। तो यहाँ इवनिंग में अपनी फैमिली मेम्बर्स के लिए मैं चाय बना रही हूँ। मैं ग्रीन टी लूँगी, बट चाय को देख के मन ऐसा कर रहा है कि मैं भी थोड़ी सी पी लूँ। होता है ना कि मन करता है कि पी लें। और वैसे भी मैं चाय फीकी बनाती हूँ क्योंकि मेरे इन लॉज को डायबिटीज़ है, तो फीकी चाय बनाइए, हमें भी फीकी पीने की आदत है। लेकिन मैं अपने साथ स्टीविया भी रखती हूँ, जब मीठा पीने का मन करता है, बहुत क्रेविंग होती है, तो मैं स्टीविया डाल के पी लेती हूँ। और जो हमारा जो मिल्क है वो स्किम्ड मिल्क होता है, डबल टोन, क्योंकि वो सबके लिए ही अच्छा रहता है, तो उसकी चाय बना के पी लेते हैं। तो ये रात का मैं डिनर दिखा रही हूँ, इसमें भी मैंने एक रोटी ली है, बट जब मैं डाइट पे होती हूँ तो मैं आधी रोटी लेती हूँ या फिर सैलड लेती हूँ या बहुत सारी सब्जियाँ अच्छे से बना के लेती हूँ या आधी रोटी ले लेती हूँ। मतलब कोई फैंसी चीज़ नहीं लेती, वो घर की चीज़ों को, खूब सारी वेजीज़ को फाइबर यूज़ करके अच्छे से बनाती हूँ और उसको 32times च्यू करके खाती हूँ। ठीक है, उसके अभी ये काफ़ी नाइट का है, मैं सो गई थी और दोबारा उठ के मैंने ग्रीन टी नहीं पी थी, तो मैंने अपनी ग्रीन टी बनाई और आराम से इंजॉय कर रही हूँ, क्योंकि एक <coughs> आदत हो जाती है ना, जब आप ग्रीन टी पीने पीते रहते हो पीते रहते हो तो आप फिर उसके बिना नहीं रह पाते। तो हमारा हाल ऐसे ही हो गया है, तो अभी ग्रीन टी पीऊँगी, उसके बाद सो जाऊँगी। और आप ग्लो देख सकते हो मेरे फेस पे माशाल्लाह। तो फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, take care, अपना ख्याल रखिए और मैं जो डाइट कर रही हूँ वो आप भी करें, इंशाल्लाह बहुत फ़र्क पड़ेगा। Till then bye, take care.